So hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज की वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूं मोतियाबिंद या cataract की नियर लाइव सर्जरी। और ये जो ऑपरेशन हम कर रहे हैं ये दुनिया की best technology artificial intelligence femto laser technique से इस मोतियाबिंद का ऑपरेशन हम कर रहे हैं। और इस ऑपरेशन में जो हम पेशेंट की आंख में लेंस डाल रहे हैं वो भी सबसे बढ़िया दुनिया का बेस्ट एल्कॉन विविटी लेंस डाल रहे हैं। तो अब इस लेंस डालने से पेशेंट को फायदा क्या मिलेगा? सबसे पहले तो जब हम ये विविटी लेंस डालते हैं तो हम पेशेंट के चश्मे के नंबर को भी ऑलमोस्ट खत्म कर देते हैं। तो इस लेंस की हेल्प से दूर का सारा कुछ, घूमना फिरना, गाड़ी चलाना, पिक्चर देखना, टीवी देखना, जॉग पे निकलना, स्पोर्ट्स करना, ये सारा कुछ पेशेंट बिना चश्मे के कर पाएंगे। बीच के सारे काम, मोबाइल कंप्यूटर पे काम, लैपटॉप पे काम, आईपैड के काम, ये सारे काम भी बिना चश्मे के हो पाएंगे। बस जब नजदीक का बारीक काम करना है तब पेशेंट को थोड़ा सा डेढ़ नंबर का चश्मा पहनना पड़ेगा। तो जैसे मैं आपको समझाना चाह रहा था कि आजकल के जो मोतियाबिंद के ऑपरेशन है वो सिर्फ मोतियाबिंद का इलाज नहीं करते हम, मोतियाबिंद के इलाज के साथ साथ हम पेशेंट को चश्मे से भी आजादी दिलवा देते हैं या चश्मे पे डिपेंडेंस ऑलमोस्ट खत्म कर देते हैं कि बिना चश्मे के पेशेंट अपने ऑलमोस्ट सारे रोजमर्रा के काम कर सकता है। बस रीडिंग का बारीक अक्षर पढ़ना है तब थोड़ा सा चश्मा पहनने की जरूरत पड़ेगी। अच्छा, ऐसे भी आजकल लेंसेज आते हैं जो दूर का, बीच का और पास का तीनों डिस्टेंसेस को क्लियर कर सकते हैं बिना चश्मे के। लेकिन ऑफ कोर्स वो वाले मल्टीफोकल लेंसेज होते हैं, उसके कुछ अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं, तो एक लिमिटेड लोगों में ही उन लेंसेज को सजेस्ट किया जाता है। मेजॉरिटी जो लोग हैं, 90% लोग जो हैं, वो यूजुअली ईडॉफ कैटेगरी का लेंस, जिसको विविटी लेंस कहते हैं, जो दूर का और बीच का क्लियर कर देता है बिना चश्मे के और सिर्फ रीडिंग के लिए चश्मे की जरूरत पड़ती है। अच्छा, इसमें भी आपको मैं ये दिखाना चाहता हूं कि आप देखेंगे कि पेशेंट की राइट आई में टॉरिक वाला लेंस डल रहा है। तो टॉरिक का मतलब है कि पेशेंट की आंख में सिलेंडर भी है और हम इसी लेंस से सिलेंडर नंबर को भी ठीक करेंगे। और वहीं पेशेंट की लेफ्ट आई में नॉर्मल लेंस डल रहा है, प्लेन डल रहा है, इसमें टॉरिक नहीं है, मतलब लेफ्ट आई में सिलेंडर नंबर नहीं है तो लेफ्ट में नॉन सिलेंडर वाला लेंस डाल रहा है, राइट। तो अभी मैं आपको दिखाता हूं ये ऑपरेशन करा कैसे जाता है।
तो सबसे पहला स्टेप जो होता है उसमें हम लोग लेज़र मशीन को पेशेंट की आंख पर टच करते हैं, जिससे लेज़र को हम आंख के अंदर डाल पाते हैं और मोतियाबिंद को घोल पाते हैं। तो ये जो आप ब्लू कलर का या नीले रंग का कैप देख रहे हैं, इसको पेशेंट इंटरफेस कहा जाता है। तो हर पेशेंट में एक नया इंटरफेस यूज होता है और ऑपरेशन के बाद इसको फेंक दिया जाता है, तो ये डिस्पोजेबल होता है। अब एक बारी इसको हमने पेशेंट की आंख पर टच कर दिया, अब हम मशीन में सेटिंग बना रहे हैं कि लेज़र को आंख में कैसे डालना है, मोतियाबिंद को कैसे कैसे घोला जाएगा, कैसे हम लेंस में ओपनिंग बनाएंगे, ओपनिंग बिल्कुल सेंटर में बनेगी, एक स्पेसिफिक साइज की ओपनिंग बनेगी। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हम सेटिंग कर रहे हैं। तो फर्स्ट सेटिंग मैंने कर दी कि लेंस में ओपनिंग कैसे बनेगी। हल्का सा अगर मैं चाहूँ तो इसको अपने हिसाब से थोड़ा सा एडजस्ट कर सकता हूँ। फिर मैं जा रहा हूँ नेक्स्ट स्टेप पे और ये स्टेप मेरे को दिखाएगा कि ओपनिंग को किस लेवल पे बनाया जाएगा। तो ये मैं देख रहा हूँ बिल्कुल परफेक्ट है और ये सारा कुछ Artificial Intelligence से हो रहा है, एआई इसके पीछे काम कर रहा है सारी सेटिंग्स बनाने में। तो मैंने ये भी यस कर दिया। अब ये मेरे को दिखा रहा है कि लेंस को कैसे घोला जाएगा। तो ये पूरा लेंस है, तो इसमें इतना हिस्से को हम लोग लेंस को घोल लेंगे, क्योंकि इतना हिस्सा लेंस का हार्ड होता है, यहाँ पे कॉर्टेक्स वाला पार्ट होता है जो सॉफ्ट होता है। तो ये भी हमारे लिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया। बस अब हम रेडी हैं, हमने वेरीफाई एंड एक्सेप्ट कर दिया, हिलेंगे नहीं बिल्कुल भी। और यहाँ पे आ गया है लेज़र रेडी। अब मैं लेज़र बटन को दबा रहा हूँ और लेज़र इमिशन शुरू हो गया और आप ये देख रहे हैं लेज़र जो है ये मोतियाबिंद में ओपनिंग बनाना शुरू कर रहा है। तो इस ओपनिंग से हम मोतियाबिंद को निकालेंगे और इसी में एक नए लेंस को डाल देंगे। तो अब आप देख रहे हैं ये सारे मोतियाबिंद को घोल रहा है, काट रहा है और यहाँ से मैं देखते जा रहा हूँ कि मोतियाबिंद को घोलते जा रहा है, घोलते जा रहा है, घोलते जा रहा है, घोलते जा रहा है, घोलते जा रहा है और सारे मोतियाबिंद को घोल दिया। यहाँ पे पेशेंट का फर्स्ट स्टेप खत्म हो जाता है। अब इसके बाद हम पेशेंट को दूसरे ऑपरेशन थिएटर में शिफ्ट करेंगे जहां पे आंख में लेंस को डाला जाएगा। तो करीब पाँच मिनट का काम होता है लेज़र वाली मशीन में और पाँच मिनट का काम होता है दूसरे ऑपरेशन थिएटर में जहां पे लेंस को डाला जाता है। अब एक बारी हमने लेज़र मशीन से मोतियाबिंद को घोल लिया, मोतियाबिंद को काट लिया, अब उसको आंख से बाहर निकालना है और आंख के अंदर एक नया लेंस डालना है, जिसको हम IOL या आर्टिफिशियल लेंस कहते हैं, जो इन पेशेंट में हम लोग विविटी वाला लेंस डाल रहे हैं। तो अब देखिए, ये जो निकालते हैं हम बाहर, ये भी बहुत तरीके से निकाला जाता है। कई तरह की टेक्नोलॉजीज यूज होती है कि रिजल्ट हमारा परफेक्ट आए, और जो लेंस को भी हम आंख के अंदर डालते हैं वो भी Artificial Intelligence की सपोर्ट से डाला जाता है, जिससे लेंस की जो पोजीशन है आंख में वो बिल्कुल एक्यूरेट रहे और रिजल्ट हमारा बहुत से बहुत अच्छा हो जाए। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि अब सेकेंड स्टेप में हम लोग कौन सी कौन सी मशीनों का यूज करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम ये एक माइक्रोस्कोप को यूज करते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एक स्पेशल डिजिटल माइक्रोस्कोप है जिसमें माइक्रोस्कोप के अंदर ओवरले आ जाता है। तो सबसे पहले हम एक बहुत हाई टेक्नोलॉजी वाला माइक्रोस्कोप यूज करते हैं, जिससे आंख हमें बड़ी दिखती है, ऑपरेशन हम लोग प्रॉपरली कर पाते हैं। और इसी माइक्रोस्कोप के अंदर सारा मुझे आंखों पे ओवरले मिलता है कि ऑपरेशन को कैसे कैसे करना है। जिस टेक्नोलॉजी का यूज होता है घुले हुए मोतियाबिंद को आंख से बाहर निकालने के लिए, उसमें हम एक स्पेशल मशीन सेंचुरियन का यूज करते हैं। तो ये top of the line machine है जिसमें स्पेशल तरह के फ्लूइड डायनामिक्स होते हैं जो बहुत ही जेंटली उस जो घुले हुए मोतियाबिंद है उसको सक्शन से बाहर निकाल लेते हैं। और फिर हम आंख के अंदर जो लेंस डालते हैं उसकी जो हम सेटिंग करते हैं वो हम करते हैं इस मशीन से, जिसको हम लोग VARION कहते हैं। तो ये VARION का सिर्फ डिस्प्ले है, जो रियल मशीन है VARION की वो ऑपरेशन थिएटर के बाहर लगी होती है, जहां पे पेशेंट की आंख को रजिस्टर करा जाता है और उसका सारा डाटा VARION में आता है और इससे सारा डाटा माइक्रोस्कोप में जाता है जो मेरी आंखों के सामने आता है और लेंस को मैं अपनी जगह पर सेट कर पाता हूं। तो दिखाता हूं कि सेकेंड ओटी में जो हम ऑपरेशन का सेकेंड स्टेप है उसको कैसे हम लोग करते हैं।
देखिए, आजकल के जो मॉडर्न मोतियाबिंद के ऑपरेशन है वो अब सिंपल तरीके से नहीं करे जाते जो 30 साल पहले हम करते थे, बस पेशेंट को लिटाया, आंख में ऑपरेशन करा और पेशेंट को भेज दिया। इन ऑपरेशंस की बहुत ही मेटिकुलस और डिटेल में प्लानिंग करी जाती है, जिससे आपके ऑपरेशन का रिजल्ट बिल्कुल परफेक्ट आता है। तो जो आजकल के मॉडर्न cataract या मोतियाबिंद के ऑपरेशन है, उसमें हम कई सारी मशीनों पे टेस्टिंग करते हैं और कई सारी मशीनों का यूज होता है रिजल्ट्स को परफेक्टली एग्जीक्यूट करने के लिए। तो जब हम प्लानिंग करते हैं तो इसमें दो तरह की मशीनें, जैसे हम आपको दिखा रहे हैं, ये अल्ट्रासाउंड Biometry है, ये ऑप्टिकल बायोमीटर है, IOL Master. इन दो मशीन्स का यूज करते हैं चश्मे की पावर कैलकुलेट करने के लिए। फिर ये जो आप मशीन देख रहे हैं ये VARION मशीन है, ये हमें बताती है कि लेंस को किस पोजीशन में डालना है, इसका इस्तेमाल होता है। फिर ये जो आप मशीन देख रहे हैं ये स्पेकुलर की मशीन है, ये हमें बताती है कि आंख के बाद कोई आंख में सूजन तो नहीं आ जाएगी, जो पुतली है उसकी लेयर स्ट्रांग है कि ये मोतियाबिंद का ऑपरेशन झेल जाएगी। फिर उसके बाद आप जब ऑपरेशन थिएटर में आते हैं तो यहाँ पे भी मल्टीपल मशीन्स का यूज होता है। सबसे पहले मैंने आपको दिखाया कि लेजर वाली मशीन का यूज होगा। फिर हम दूसरे ऑपरेशन थिएटर में जाएंगे जहां पे एक स्पेशल तरह का माइक्रोस्कोप, एक स्पेशल तरह की मशीन, फेको मशीन जिसको सेंचुरियन कहते हैं, स्पेशल तरह का VARION जिससे हम पोजीशनिंग करेंगे लेंस की। तो आजकल के जो मोतियाबिंद के ऑपरेशन हैं इसमें बहुत हाई एंड टेक्नोलॉजी को यूज करा जाता है और जब हम इतनी सारी टेक्नोलॉजीज को कंबाइन करके पेशेंट का रिजल्ट को बेस्ट से बेस्ट कर देते हैं तो इस ऑपरेशन को कहा जाता है artificial intelligence femto laser assisted bladeless cataract surgery. तो जितना बड़ा नाम है उतनी ही सिंपल सर्जरी है, क्योंकि इस ऑपरेशन में कोई दर्द नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई ब्लेड नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं है। आज ऑपरेशन हुआ, कल से दिखना शुरू, दो तीन दिन का परहेज है कि आंख में धूल मिट्टी पानी ना जाए, उसके बाद आप सारे अपने रोजमर्रा के काम शुरू कर सकते हैं।